जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में हम tally prime में journal entry करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम tally prime में एक नया कंपनी बनाते हैं। दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए एंड तक आप ज़रूर देखें। यहाँ से जाएंगे क्रिएट कंपनी में, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद एक कंपनी हम बना लेते हैं एबीसी के नाम से। मेलिंग नेम सेम रहेगा, एड्रेस डाल लीजिएगा जहाँ की भी कंपनी हो आपकी। उसके बाद इंटर करेंगे, स्टेट, स्टेट यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, pin code number, mobile number है तो डालिए, नहीं है तो इंटर करके आगे बढ़ जाइए और इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। एक्सेप्ट करने के बाद इस तरह का कुछ इन्फॉर्मेशन आएगा आपके पास। इसे कंट्रोल और ए बटन से सेव कर लीजिए। तो कंट्रोल प्रेस कीजिए और ए प्रेस कीजिए, ये सेव हो जाएगा। तो डाटा आपका कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब आपको एंट्री करने के लिए वाउचर में जाना होता है, तो हम वाउचर में चले जाएंगे। वाउचर में जाने के बाद बाय डिफ़ॉल्ट वाउचर पेमेंट खुलता है, लेकिन जो क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन मेरे पास ये है, चार पांच क्वेश्चन है जिसे हम एंट्री करके आपको बताएंगे। तो पहला क्वेश्चन है बिजनेस स्टार्टेड, यानी स्टार्टेड बिजनेस फाइव थाउजेंड, पाँच हज़ार से एक बिजनेस स्टार्ट किया जा रहा है। तो बिजनेस जब भी स्टार्ट होता है इसकी एंट्री सबसे पहले जो है, जब भी बिजनेस स्टार्ट होता है इसकी एंट्री रिसिप्ट में होती है। तो रिसिप्ट में करने के लिए हम जाएंगे यहाँ से रिसिप्ट में। तो रिसिप्ट का शॉर्टकट की एफ सिक्स होता है, यहाँ से भी क्लिक कीजिएगा तो रिसिप्ट ओपन हो जाएगा। और सी आर में डालेंगे कैपिटल अकाउंट, तो कैपिटल यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है तो हम जाएंगे क्रिएट में और लिखेंगे कैपिटल। कैपिटल लिखने के बाद इंटर करेंगे तो अंडर इसे कैपिटल अकाउंट में ही डालते हैं, तो कैपिटल को अंडर इस लिस्ट ग्रुप में से कैपिटल अकाउंट में ही रखते हुए एक्सेप्ट कर लेंगे। अब जैसे एक्सेप्ट करेंगे कैपिटल आ जाएगा, कितना से स्टार्ट कर रहे हैं, पाँच हज़ार से, तो पाँच हज़ार डाल देंगे। और डेबिट में होगा कैश, क्योंकि कैश से बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे कैश डालेंगे और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यह पहला क्वेश्चन आपका बन जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है cash deposited into bank, bank में पैसा डिपॉजिट किया जा रहा है एक हज़ार रुपया। तो इसकी एंट्री tally prime को ओपन करेंगे और बैंक में पैसा डाला जा रहा है तो डालेंगे कॉन्ट्रा में। यहाँ से कॉन्ट्रा पे क्लिक कीजिएगा, कॉन्ट्रा ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपसे सीआर पूछा जाएगा। तो जब भी पैसा डाला जाता है तो डालने के क्रम में डी आर सी आर में क्या हो जाता है आपका पैसा, जब डालेंगे हम लोग तो सी आर में हो जाएगा आपका बैंक और D sorry D C R में हो जाएगा आपका कैश और डी आर में हो जाएगा बैंक। तो सी आर सबसे पूछ, पूछ, पूछ रहा है पहले, तो यहाँ पे कैश डालना है तो हम कैश डाल लेंगे, इंटर करेंगे और अमाउंट डाल लेंगे। तो अमाउंट मेरे पास जो है वो एक हज़ार रुपया है तो हम एक हज़ार डाल लेंगे। अब डेबिट में क्या होगा, बैंक डालेंगे क्योंकि पैसा कहाँ जा रहा है, बैंक में जा रहा है। तो क्रिएट ऑप्शन, यहाँ पे बैंक कहीं नहीं लिखा हुआ है तो हम क्रिएट में जाएंगे और लिखेंगे बैंक। बैंक लिखने के बाद इसे अंडर डालेंगे हम बैंक अकाउंट में, तो यहाँ से बैंक अकाउंट में डाल लेंगे लिस्ट ऑफ ग्रुप से और इंटर करके हम अकाउंट नंबर को डाल लेंगे, आईएफएससी कोड को डाल लेंगे और इंटर कर लेंगे।
इंटर करने के बाद एक्सेप्ट करेंगे तो ये आ जाएगा बैंक में एक हज़ार रुपया और इसे इंटर करेंगे। अब एक हज़ार में कितने का कौन सा नोट है तो पाँच सौ का दो नोट है और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे तो ये एंट्री भी हो जाएगी। तो ये कॉन्ट्रा की एंट्री हो गई। अब अगला है रेंट पेड। रेंट का पैसा पेमेंट किया जा रहा है दो सौ रुपया। तो रेंट का पेमेंट किया जा रहा है तो पेमेंट में बनेगा तो एफ आई पे प्रेस करेंगे, पेमेंट ओपन हो जाएगा। अब रेंट का पैसा पेड कर रहा है तो डी आर में रेंट होगा, क्योंकि रेंट का पैसा हम पेमेंट कर रहे हैं तो डी आर में रेंट डालने के लिए क्रिएट ऑप्शन पे जाएंगे फिर से और लिखेंगे रेंट। अब रेंट को अंडर डालेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में, तो इसे डालेंगे हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज क्योंकि यह खर्चा है, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में डाल करके और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अमाउंट कितना है तो रेंट का पैसा 200 पेमेंट कर रहा है तो 200 डाल लेंगे। इंटर करने के बाद क्रेडिट में कैश के रूप में पेमेंट हो रहा है तो यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा कैश, आप कैश को सेलेक्ट कर ले और इंटर कर ले। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कमीशन रिसिप्ट। कमीशन का पैसा है पंद्रह सौ रुपया रिसिप्ट किया जा रहा है, तो इसकी एंट्री रिसिप्ट में हो जाएगी। तो यहाँ से फिर से रिसिप्ट खोलेंगे और सी आर में हो जाएगा कमीशन, डी आर में हो जाएगा कैश, क्योंकि कमीशन का पैसा रिसिप्ट हो रहा है। तो यहाँ पे सी आर में कमीशन नहीं लिखा हुआ है तो हम जाएंगे क्रिएट में और लिखेंगे कमीशन, कमीशन रिसिप्ट, इंटर करेंगे। अब ये इन एक प्रकार का इनकम है क्योंकि पैसा आ रहा है तो इसे डालेंगे इनडायरेक्ट इनकम में। तो यहाँ पे इनडायरेक्ट इनकम डाल लेंगे और इसे भी कर लेंगे हम एक्सेप्ट। कमीशन रिसिप्ट का अमाउंट कितना है तो देख लेते हैं, अमाउंट है पंद्रह सौ, पंद्रह सौ डालिए। अब ये कैश के रूप में रिसिप्ट हो रहा है तो यहाँ पे कैश डाल लेंगे और इंटर करने के बाद एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये कमीशन का पैसा आपका रिसिप्ट हो जाएगा। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है वो है परचेज गुड्स, सामान परचेज किया जा रहा है एक हज़ार रुपये का, तो tally prime को ओपन करेंगे, साथ में परचेज को ओपन करेंगे। यहाँ से परचेज ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, तो हम कंट्रोल भी करेंगे या फिर यहाँ पे चेंज मोड पे क्लिक करेंगे और एज वाउचर मोड पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ से डेबिट क्रेडिट आपको दिखाई देने लगेगा। अब इनवॉइस नंबर यहाँ पे एक डाल लेंगे, डेट हम डाल लेंगे आज का, और सबसे पहले क्रेडिट डालेंगे। तो परचेज कर रहे हैं तो जब भी परचेज करते हैं तो पैसा जाता है तो क्रेडिट में कैश हो जाएगा आपका, और कितना का परचेजिंग है तो एक हज़ार का, तो अमाउंट में एक हज़ार रुपया डाल लेंगे, इंटर करेंगे और यहाँ पे डालेंगे परचेज का लेजर, तो क्रिएट में जाएंगे, लिखेंगे परचेज। दोस्तों परचेज का लेजर अंडर जाता है परचेज अकाउंट में, तो यहाँ से हम खोजेंगे परचेज अकाउंट।
इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद इसे भी हम कर लेंगे एक्सेप्ट। अमाउंट एक हज़ार आ जाएगा और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये परचेज की एंट्री हो जाएगी। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है सोल्ड ऑन गुड्स बारह सौ रुपये का सामान बेच रहे हैं तो बेचने की एंट्री सेल्स में होती है तो सेल्स पे क्लिक करेंगे। फिर से यहाँ पे ऐसे ही खुलेगा नेम ऑफ आइटम, तो चेंज मोड पे जाएंगे, एज वाउचर में जाएंगे और इंटर कर लेंगे। अब सबसे पहले हम यहाँ पे सेल कर रहे हैं तो कैश में बेचेंगे, तो डीआर में हो जाएगा कैश, इंटर करेंगे और बारह सौ रुपया हम कैश डाल देंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पे डीआर में बारह सौ डाल देंगे। और क्रेडिट क्या चीज़ से करेंगे तो सेल्स से, तो क्रिएट ऑप्शन पे यहाँ से करेंगे क्लिक और यहाँ पे लिखेंगे सेल्स। सेल्स लिखेंगे, अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में, तो यहाँ से सेल्स अकाउंट में डाल लेंगे और इंटर करके इसे भी कर लेंगे एक्सेप्ट। अब इंटर करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे तो सेल की भी एंट्री हो जाएगी। अब दोस्तों इन सारे एंट्री को देखना हो या फिर एडिट करना हो तो आप एस्केप बटन से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद देखने के लिए जाएंगे यहाँ से डिस्प्ले ऑप्शन में, डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, और डे बुक में जाएंगे तो सारे क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिखाई दे देंगे। या फिर जिसको चेंज करना है आप उसको सेलेक्ट करके और यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे अमाउंट ग्यारह सौ कर दिए, ये चेंज हो गया आपका, एक्सेप्ट कर लेना है। अब ग्यारह सौ में क्या करना है, पाँच सौ का दो नोट, एक सौ का एक नोट और एक्सेप्ट। तो ये एंट्री आपकी चेंज हो गई और ग्यारह सौ की हो गई। तो यहाँ से आप एडिट भी कर सकते हैं और यहाँ से आप डाटा को डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे कॉन्ट्रा को सेलेक्ट किए, ऑल्ट डी प्रेस किए, डिलीट का ऑप्शन आया, इंटर कर दिए तो वो डाटा आपका ग्यारह सौ वाला डिलीट हो गया। तो दोस्तों इस तरह से आप चेंज भी कर सकते हैं यहाँ से और डिलीट भी कर सकते हैं। तो आप आज जो है कि journal entry करना पूरी तरह से सीखे, उसमें एडिट करना सीखे और डिलीट करना सीखे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.